So hello everyone, welcome back to new video. तो आप सभी की डिमांड पे एक नए कॉलेज की रिव्यू लेकर आ चुके हैं, गोविन्द बल्लभ पंत यूनिवर्सिटी, जो कि आपका उत्तराखंड में उपस्थित है। इस कॉलेज के लिए बहुत सारे लोगों ने डिमांड किया था। इससे पहले ICAR की जो टॉप फाइव की यूनिवर्सिटी थी, पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, उसके बारे में वीडियो बनाया तो उसके ऊपर बहुत ही अच्छा रिस्पांस था स्टूडेंट का। और बहुत सारे लोगों ने कमेंट में कहा कि भैया G.B pant university के बारे में वीडियो बनाइए, तो भाई फाइनली वीडियो लेकर आ चुके हैं। आप सभी लोग के लिए बहुत सारी स्लाइड्स वगैरह बनाई है मैंने वहाँ के कॉलेज स्टूडेंट से बात करके, और आप थंबनेल में देख सकते हैं कि बेटर देन एनआईटी मैंने यहाँ पे क्यों लिखा हुआ है, ठीक है। तो उसका भी रीज़न आपको आगे वीडियो में पता चलता रहेगा। तो जो भी ऑल इंडिया में स्टूडेंट रहते हैं, अगर आप ICAR के थ्रू इस यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हैं या फिर आप उत्तराखंड से हैं, इनका पर्सनल जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है उसके थ्रू यहाँ पे जाना चाहते हैं, तो आप वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिए। तो आगे मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि इस कॉलेज में कितना कट ऑफ चाहिए रहता है ICAR का, उसके साथ साथ कॉलेज की लाइफ स्टाइल कैसी है, फ़ीस स्ट्रक्चर कैसा है, कौन कौन से कोर्सेज़ यहाँ पे ऑफ़र होते हैं, कितनी नंबर ऑफ सीटें हैं, क्या स्कॉलरशिप ये कॉलेज ऑफ़र करता है स्टूडेंट के लिए, कैसी स्पोर्ट्स की फैसिलिटी है, फैकल्टी कैसी है, टीचर कैसे यहाँ पे, मेस, हॉस्टल, सब कुछ के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। उसके साथ ही लास्ट में आपको बता दूंगा कि इस कॉलेज में पास होने के बाद आपकी प्लेसमेंट कैसी रहती है, क्या पैकेज वगैरह जाता है, ठीक है। तो जेन्युइन जो इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली वीडियो में, सारी इन्फॉर्मेशन मैंने वहाँ के स्टूडेंट से कॉल करके पर्सनली बात करके वहाँ की जानकारी ली है। तो वीडियो को आप आखिरी तक ज़रूर देखिए। तो यहाँ पे कुछ आप इमेजेस देख सकते हैं, कॉलेज की बिल्डिंग की है जो कि उनकी वेबसाइट से मैंने निकाल के रखी है। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आपको बताने वाले इस कॉलेज की स्टैट्स और रैंकिंग क्या रही है, ठीक है। तो वैसे तो बहुत सारे लोग बोलते हैं कॉलेज बहुत ज़्यादा पुराना है, one of the oldest universities में से ये आता है। ये कॉलेज आपका इस्टेब्लिश हुआ था 1960 में। अगर इसकी रैंकिंग देखेंगे, जो कि उत्तराखंड में जितने भी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें ये फर्स्ट रैंकिंग पे आता है। और among all ICAR university, ICAR की जितनी भी टॉप की यूनिवर्सिटीज़ हैं, हर साल जो ICAR अपनी रैंकिंग निकालता है यूनिवर्सिटीज़ की, उसमें ये फोर्थ रैंक पे आते हैं, ठीक है। और एशिया में बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग निकाली गई है, उनमें भी इनकी काफ़ी अच्छी रैंकिंग आती है, ठीक है। ये कॉलेज आपका अप्रूव्ड है ICAR के द्वारा, एक्ट के द्वारा और यूजीसी के द्वारा, ठीक। उसके बाद इसका कैंपस एरिया देखेंगे तो 58 एकड़ यहाँ पे गलत है, आपको 1000 के ज़्यादा, मतलब कि 1200 के करीब इनका कैंपस एरिया एकड़ में देखने को मिल जाएगा। काफ़ी बड़ा कैंपस है, क्योंकि इस कॉलेज में आपको अदर जो कॉलेजेस हैं देखने को मिल जाएंगे। Agri college of agriculture, M tech वालों के लिए अलग कॉलेज है, एमएससी के लिए अलग कॉलेज है। उसके साथ साथ जो अदर इंजीनियरिंग के ब्रांच होते हैं उनके अलग अलग कॉलेजेस इसमें बने हुए हैं। तो एक ही कैंपस में बहुत सारे कॉलेज हैं, इसलिए कैंपस एरिया काफ़ी बड़ा है।
नंबर ऑफ कोर्सेज़ के बारे में बात करेंगे जो कि यूजी में ऑफर होते हैं, सोलह कोर्सेज़ हैं। इसमें आपका एग्रीकल्चर के एलाइड ब्रांच के साथ साथ जो अदर इंजीनियरिंग के ब्रांच हैं, जैसे कि civil engineering, mechanical engineering, electrical engineering और कंप्यूटर साइंस जैसे ब्रांच, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा एड्रेस लिख दिया, उधम सिंह नगर में आता है ये, पंतनगर की उत्तराखंड में जो कि उपस्थित है। यहाँ पे ये पिन कोड आप देख सकते हैं। तो कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर की यहाँ पे फ़ोटो मैंने डाली हुई है और ये है वेटरनरी एंड एनिमल साइंस की जो कॉलेज की बिल्डिंग, ठीक है। उसके बाद हम थोड़ा सा आपको बताते हैं कनेक्टिविटी कैसी है इस कॉलेज में। अगर आप यहाँ पे आना चाहते हैं बस के द्वारा तो अदर स्टेट में हैं तो आप रुद्रपुर उतरिए, रुद्रपुर से आपको बस मिल जाएगा आराम से, वहाँ से तेरह किलोमीटर की दूरी पे है कॉलेज ये। या फिर आप हल्द्वानी बस स्टैंड पर उतर सकते हैं, वहाँ पे भी लगभग पच्चीस किलोमीटर की दूरी पे है बस स्टैंड। और अगर आप ट्रेन से आना चाहते हैं, ट्रेन जो रेलवे स्टेशन है यहाँ का, तो लालकुआ के पास है रेलवे स्टेशन, लगभग तेरह से पंद्रह किलोमीटर की दूरी पे है। एग्जैक्ट डिस्टेंस मुझे नहीं पता, वहाँ के स्टूडेंट ने बताया कि इतनी दूरी पे जो है रेलवे स्टेशन लालकुआ का पड़ता है। उसके बाद अब मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कि कौन कौन से कोर्सेज़ यहाँ पे ऑफर होते हैं यूजी प्रोग्राम के लिए, कितनी नंबर ऑफ सीटें हैं, कौन से एंट्रेंस के एग्ज़ाम के थ्रू आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। तो यार मैंने केवल फोकस किया है कि जो भी यूजी के प्रोग्राम है एग्रीकल्चर एलाइड एलाइड ब्रांच में, उनके ऊपर। अगर आप सीएस में, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप उनकी official website पर जाके नंबर ऑफ सीट के बारे में देख सकते हैं और कौन से एंट्रेंस के एग्जाम के थ्रू आप एडमिशन मिल जाएगा। तो मेन जो प्रोग्राम है आपके यहाँ पे मैंने ऐड कर दिए हैं। तो मैक्सिमम स्टूडेंट जो आते हैं बीएससी ऑनर्स जो आपका एग्रीकल्चर का यूजी प्रोग्राम है चार साल का, उसके लिए, तो इसमें मैक्सिमम सीटें भी हैं आपकी। तो पहला तरीका है यहाँ पे एडमिशन लेने का, G.B pant university जितने भी स्टेट के बच्चे होते हैं उनके लिए अपना एंट्रेंस एग्ज़ाम करवाती है खुद, तो उसके थ्रू आप यहाँ पे आ सकते हैं। अगर आप बाहर के हैं, उत्तराखंड के बाहर स्टेट के हैं, ऑल इंडिया में कहीं से भी आप आना चाहते हैं तो आप ICAR-UG के थ्रू आ सकते हैं। टोटल वन थर्टी सीटें हैं सभी स्टूडेंट के लिए, इसमें आपकी पंद्रह परसेंट सीटें जो रहती हैं ICAR वालों के थ्रू भरी जाती हैं। अब एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है, ये पेमेंट सीट क्या है भैया, ट्वेंटी सिक्स जो है पेमेंट सीट इन्होंने रखी हुई है इस साल। पहले क्या करेगा कॉलेज कि जो भी पंत यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस एग्जाम होता है उसके थ्रू भरेगा और ICAR एग्जाम के थ्रू भरने वाला है। तो जब वन थर्टी सीटें इनकी फिल हो जाएंगी, उसके बाद जिनके अच्छे मार्क्स नहीं आए हुए हैं और वो स्टूडेंट इंटरेस्टेड हैं इस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए, तो उनके लिए ट्वेंटी सिक्स सीटें रखी हैं। बट लेकिन इस सीट में आने के लिए आपको कुछ एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे, एक्स्ट्रा फीस आपको लगने वाली है। तो वन फिफ्टी सीटें हैं आपकी टोटल बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर में। अगर आप इसमें देखेंगे ये फॉरेस्ट्री के भी कोर्सेज ऑफर करते हैं, तो इसमें भी आपकी चौबीस सीटें हैं, जो भी एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है उसके थ्रू भरी जाएंगी, और चार सीटें रहती हैं पेमेंट सीट, ट्वेंटी एट सीट हैं आपकी फॉरेस्ट्री में। अब दूसरा जो वेटरनरी साइंस का कोर्स है और एनिमल हस्बेंड्री, ये सब सारे चार साल के कोर्सेज हैं आपके, लेकिन ये आपका पाँच साल का कोर्स है। एनिमल हस्बेंड्री आपके एक साल एक्स्ट्रा में आपको सिखाए जाएंगे। तो टोटल आपके इसमें दस सेमेस्टर होते हैं। यूजुअली आपके चार साल में आठ सेमेस्टर रहते हैं, इसमें आपको दस सेमेस्टर देखने को मिलेंगे।
तो इसमें भी अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको वही G.B pant university का एंट्रेंस एग्ज़ाम देना पड़ेगा। सिक्सटी टू सीटें हैं आप सभी लोग के लिए और सोलह सीटें जो हैं पेमेंट सीट्स के थ्रू भरी जाएंगे, तो सेवेंटी एट सीटें टोटल आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद B.tech एग्री का भी कोर्स है, तो इसमें भी आपके तीन तरीके हैं आने के। एंट्रेंस एग्ज़ाम दे के आ सकते हैं पंतनगर का, और ये जेई के मार्क्स भी एक्सेप्ट करते हैं, जेई के थ्रू भी आप इस पर एडमिशन ले सकते हैं। कुछ सीटें जेई के थ्रू भरी जाएंगी और यहाँ पे ICAR-UG के थ्रू भी आप B.tech इन एग्रीकल्चर में एडमिशन ले सकते हैं। सिक्सटी सीटें हैं, कोई भी इसमें पेमेंट सीट नहीं है, केवल और केवल इन्हीं एग्ज़ाम के थ्रू सीटें भरी जाएंगी, ठीक है। फूड टेक्नोलॉजी का भी यहाँ पे कोर्स है एक। तो पहला तरीका एंट्रेंस एग्ज़ाम, थर्टी सीटें हैं टोटल, पंद्रह सीट उत्तराखंड वालों के लिए है और पंद्रह सीट जो है अदर स्टेट वालों के लिए, थर्टी सीटें आप लोग के लिए हैं। और बायोटेक्नोलॉजी का भी कोर्स है जो कि आप अगर इंटरेस्टेड हैं तो उसमें भी आप ले सकते हैं एडमिशन। उसके बाद थोड़ा सा मैं आपको इस कॉलेज की एडमिशन के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता देता हूँ। तो बीएससी ऑनर्स का जो आपका प्रोग्राम है चार साल का यूजी प्रोग्राम, सिंपल है भैया, आप बारहवीं में साइंस ग्रुप से हैं, पीसीएम, पीसीबी या फिर एग्रीकल्चर आपने लिया है बारहवीं में, तो आप एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू, इनकी काउंसलिंग के थ्रू या फिर आईसीआर काउंसलिंग के थ्रू इसमें एडमिशन ले सकते हैं। कैटेगरी वालों के लिए forty seven point five percent, non category मतलब जनरल वालों के लिए फिफ्टी फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए रहेंगे। सेम आपका यही है वेटरनरी साइंस और जो एनिमल हस्बेंड्री का पाँच साल का कोर्स होता है, यहाँ पे सॉरी पाँच साल का रहेगा, ठीक है। तो उन आप लोग के लिए भी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री बायो साइंस से होने चाहिए आप लोग। पचास परसेंट मार्क्स आपके ओपन वालों के लिए चाहिए, अदर कैटेगरी वालों के लिए आपकी forty seven point five percent. तो जितने भी आपके एंट्रेंस एग्जाम में मेरिट वगैरह लगेगी वो कॉलेज में डिस्प्ले कर देते हैं, कॉलेज के official website पे ये डिस्प्ले कर देंगे कि भाई आपका नंबर लग चुका है, तो वहाँ पे जाके आप कॉलेज में ऑफलाइन जाके कॉलेज में आप एडमिशन के लिए काउंसलिंग में अपीयर हो सकते हैं। अगर आप फॉरेस्ट्री में इंटरेस्टेड हैं तो सेम है, इंटरमीडिएट में साइंस ब्रांच से होना चाहिए, बायोलॉजी, एग्रीकल्चर और इक्विवेलेंट एग्जाम दिए हैं तो आप इसमें अपीयर हो सकते हैं। बीएससी हॉर्टिकल्चर में इंटरेस्टेड हैं तो वही सेम है आपका, एग्रीकल्चर, साइंस या फिर बायो या मैथ, ठीक है। तो इन सभी स्टूडेंट के लिए यहाँ पे दरवाजे ओपन किए गए हैं। B.tech एग्री में है तो ट्वेल्थ पास होने चाहिए, पीसीएम, पीसीबी या फिर एसीएम, एग्रीकल्चर, केमिस्ट्री, मैथ चलेगा, ठीक है। तो ये आपको पता चल गई बातें क्या एलिजिबिलिटी रहती है। अब तो सबसे मेन चीज़ रहती है जो बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हैं कि भैया जो हमारी अदर सीटें हैं, जो पेमेंट सीट है उसकी फ़ीस कितनी लगेगी। तो आगे मैं कॉलेज का ओवरऑल फ़ीस बता दूंगा। यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ कि कितनी अगर आप पेमेंट सीट से आना चाहते हैं तो। तो उन्होंने साफ साफ जो इनका प्रॉस्पेक्टस है उसमें बता दिया है कि अगर आप वेटरनरी साइंस एनिमल हस्बेंड्री का जो पाँच साल का कोर्स है उसमें अगर आप आ रहे हैं तो फ़ीस तो आपको देनी पड़ेगी जो आपकी है, उसके अलावा आपको चार लाख रुपए एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे पर एनम इस कोर्स में पढ़ाई करने के लिए, ठीक है। तो इसमें आपके प्रोग्राम की फ़ीस रहेगी या फिर जो यूनिवर्सिटी की रूटीन फ़ीस रहती है वो मिला जुला के टोटल फ़ीस आपको चार लाख पर एनम देने पड़ेंगे। अगर आप बी एस सी ए जी में आ रहे हैं तो आपको वन लाख एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। जो फ़ीस है कॉलेज की वो भरनी पड़ेगी, लेकिन आपको वन लाख एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे क्योंकि आपके उतने अच्छे मार्क्स थे नहीं, आप पेमेंट शीट से आ रहे हैं तो एक्स्ट्रा पैसे आपको यहाँ पे भरने पड़ेंगे इस प्रोग्राम में पढ़ाई करने के लिए। जो फीस है किस लिए ले रहे हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं। बीएससी आपकी कम्युनिटी साइंस जो है ब्रांच, अगर आप उसमें लेना चाहते हैं तो आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपये पर एनम एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे अगर आप पेमेंट शीट से आ रहे हैं। फॉरेस्ट्री में आ रहे हैं तो आपको भी फिफ्टी थाउजेंड देने पड़ेंगे। बीटेक इन फूड में आ रहे हैं तो आपको वन लाख पर एनम देने पड़ेंगे। बीटेक इन बायोटेक में आ रहे हैं तो फिफ्टी थाउजेंड आपको पर एनम अलग से भरने पड़ेंगे। तो पेमेंट शीट वाला का जो मैटर है आपको समझ में आ गया होगा। आपकी एक्चुअल फ़ीस तो लगेगी आपकी एडमिशन की, हॉस्टल की, मेस की, उसके अलावा आपको एक्स्ट्रा में इतने पैसे देने पड़ेंगे। फ़ीस स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो इन्होंने हाल ही में ही अभी जुलाई के महीने में ही इन्होंने अपनी अलग से एनुअल फ़ीस सेमेस्टर वाइज उन्होंने डिस्प्ले कर दिया इनकी official website में, वहाँ पे चल के मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वो जो, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो PDF है इन्होंने जारी किया था पंद्रह जुलाई को ही। तो ट्वेंटी ट्वेंटी टू की मतलब कि इस बार जो एडमिशन लेंगे ट्वेंटी थ्री बैच के लिए आप लोग के लिए फ़ीस यहाँ पे दिखाई गई है। तो यूजी प्रोग्राम के हम केवल बात करेंगे तो इसमें आपकी B S C A G, B S C forestry, community science, B tech and food जो आपके ब्रांच हैं उनके लिए, यहाँ पे मास्टर प्रोग्राम के लिए उसके लिए बात नहीं करेंगे। तो वेटरनरी साइंस के लिए और बीटेक के लिए कितनी रहने वाली है, तो इन्होंने यहाँ पे वेटरनरी साइंस की एनुअल फ़ीस दी हुई है। पहले हम बी एस सी ए जी जो अलाइड ब्रांच है उनके लिए देख सकते हैं। तो इन्होंने अलग अलग जो चीज़ें हैं इंक्लूड की हैं कि किस किस के लिए फ़ीस ली जा रही है, तो अलग अलग फ़ीस उन्होंने ऐड की हुई है, प्लेसमेंट की, जर्नल की फ़ीस, कुछ रिफंडेबल मनी भी आपको पे करने पड़ेंगे जो आपकी कॉलेज एंड होने के बाद मिल जाएगी। एडमिशन की फ़ीस, एलुमनी फ़ीस, एनुअल फ़ीस में क्या क्या है इन्होंने इंक्लूड किया है, उसके साथ साथ सेमेस्टर वाइज जो फ़ीस लगती है उसके बारे में, मेडिकल की, ट्यूशन की, लाइब्रेरी की, रूम रेंट, जो अलग अलग चीज़ें रहती हैं वो आपको मिला जुला के कुछ जो इस ब्रांच में स्टूडेंट आते हैं आपके B S C A G, B S T forestry, community science and B tech in food, तो आप लोग के लिए टोटल जो छः महीने में पर सेमेस्टर जो फ़ीस है ये इतनी लगने वाली है thirty thousand four hundred sixty nine rupees ये फ़ीस है पर सेमेस्टर की। इसमें आपका जो फूडिंग का है वो इंक्लूडेड नहीं है। तो ये जो आपकी फ़ीस है इसमें आपका केवल जो चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं उनकी रहेंगी, हॉस्टल की फ़ीस इंक्लूडेड है इसमें, लेकिन फूड का आपको अलग से देखना पड़ेगा। मेस के मेस के आपको अलग से लगभग तीन हज़ार पाँच सौ से लेकर चार हज़ार रुपये पर मंथ आपको आने वाले हैं। तो छः महीने का आप हिसाब लगा लीजिए कि भैया इतनी फ़ीस देने के बावजूद भी आपके जो ब्रेकफास्ट के, नाश्ते, कैंटीन वगैरह जो खर्चा करेंगे आप अलग से उसको लगेंगे ही। और मेस में आपको इतने फ़ीस आने वाली है साढ़े तीन हज़ार से लेकर चार हज़ार जनरली रहता है पर मंथ का, ठीक है। तो जो लोग वेटरनरी साइंस का जो पाँच साल कोर्स ज्वाइन करेंगे तो आपके लिए सेवेंटी टू थाउजेंड शायद इनकी एनुअल फ़ीस है, तो इसीलिए एनुअल फ़ीस कम है जो, लेकिन जो पेमेंट शीट से आने वाले हैं उनको फोर लाख एक्स्ट्रा देनी पड़ेगी यहाँ पे अगर वेटरनरी साइंस का कोर्स करेंगे तो।
ठीक है। तो एक कोर्स यहाँ पे और देख सकते हैं B.tech वालों के लिए जो अदर ब्रांच में हैं और B.tech इन एग्री वाले हैं, तो आपको भी thirty seven thousand one hundred sixty four rupees लगेंगे। ये पर सेमेस्टर की फ़ीस है। तो अपना चार साल का हिसाब आप लगा सकते हैं कि दोनों सेमेस्टर की लगभग सिक्सटी थाउजेंड फ़ीस इसमें लग जाएंगी। चालीस हज़ार भी आप पर एनम के मान के चलेंगे अपना मेस का, तो एक लाख रुपए पर एनम की फ़ीस लगने वाली है। तो चार साढ़े चार लाख रुपए तो आपका जो यूजी प्रोग्राम है वो कंप्लीट हो जाता है। इसके साथ साथ कॉलेज कुछ स्कॉलरशिप वगैरह भी ऑफर करती है, कितने पैसे मिलेंगे उसके बारे में बता देंगे। और अगर आप ICAR के थ्रू जा रहे हैं तो एनटीए की काफ़ी अच्छी स्कॉलरशिप आती है, तो उसमें लगभग आपको थ्री थाउजेंड पर मंथ के हिसाब से भी आपकी फ़ीस जो है रिटर्न हो जाती है। तो फ़ीस आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो ये PDF भी आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है या फिर Telegram चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। तो भाई ये हमने बात कर ली फ़ीस के बारे में। अब यहाँ पे बता दो कि एडमिशन कैसे मिलेगा, क्या प्रोसेस होगी उसकी। तो पहला तो एडमिशन है कि आप पंतनगर का एंट्रेंस एग्ज़ाम दीजिए, अगर आप स्टेट में रहते हैं उत्तराखंड में, तो उनके काउंसलिंग के थ्रू आप एडमिशन ले सकते हैं। और या फिर आप ICAR-UG में अपीयर हो रहे हैं 2022 में, तो आपके लिए भी कुछ सीटें हैं, तो उसके ICAR के काउंसलिंग के थ्रू भी आप एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। मैक्सिमम लोगों को ICAR का जो है पैटर्न वगैरह पता होगा, नहीं पता तो आप गूगल पे जाके देख सकते हैं कैसा पेपर वगैरह आता है। इस वीडियो में बताएंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। ICAR-UG के एंट्रेंस के बारे में अगर जानना चाहते हैं तो चैनल पे वीडियो अवेलेबल है, उसको आप देख सकते हैं। अब थोड़ा सा पंतनगर का जो स्टेट का एग्ज़ाम होता है उसका कैसा पैटर्न रहता है उसके बारे में थोड़ा सा ब्रीफ आपको दे देता हूँ। अगर आप पंतनगर के एंट्रेंस एग्ज़ाम के थ्रू यूजी प्रोग्राम में आना चाहते हैं तो इन्होंने बता दिया कि भैया तीन घंटे का हम पेपर लेने वाले हैं, जिसमें आपके 600 मार्क्स के पेपर रहेंगे। ये बाइलिंगुअल होने वाले हैं, पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं वैसा ही। तो अपने बारहवीं का बेसिक रहेगा फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ या फिजिक्स केमिस्ट्री बायो। तो क्वेश्चन जो इसमें आने वाले हैं आपके देख सकते हैं, मेंटल एबिलिटी थर्टी क्वेश्चंस रहेंगे, मतलब कि वही रीजनिंग टाइप के क्वेश्चंस। और फिजिक्स के पचास क्वेश्चन रहेंगे, केमिस्ट्री के पचास रहेंगे। अब बायोलॉजी से हैं तो बायोलॉजी के सत्तर क्वेश्चन रहेंगे। तो बायोलॉजी वाले कैंडिडेट एडमिशन ले सकते हैं। डिग्री प्रोग्राम जो है आपका एग्रीकल्चर में है, फिशरीज़ में है, कम्युनिटी साइंस में है, वेटरनरी साइंस में, B.tech इन फूड है, B.tech इन बायोटेक में है। अब जो पेपर कोड टू है पीसीएम वालों के लिए, ये तो हो गई पीसीबी वालों के लिए बात। तो इसमें भी आपका बारहवीं का बेसिक क्वेश्चन पूछा जाएगा, बारहवीं के सिलेबस जो रहते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ जो स्ट्रीम से हैं, तो थर्टी क्वेश्चन कॉमन है आपका मेंटल एबिलिटी का, वही आपका रीजनिंग टाइप का हल्का फुल्का क्वेश्चन। पचास क्वेश्चन आपको आएंगे फिजिक्स में, पचास केमिस्ट्री में और सत्तर जो आएंगे मैथमेटिक्स में। तो लगभग सेम है आपका पीसीएम पीसीबी वालों के लिए। तो थर्टी क्वेश्चन कॉमन है, केवल मैथ के लिए अलग से, बायो के लिए अलग से। दो सौ क्वेश्चन आएंगे, छः सौ नंबर का पेपर होने वाला है मल्टीपल चॉइस। अगर आप एग्रीकल्चर लिए हुए हैं तो फिजिक्स केमिस्ट्री एग्रीकल्चर का ले सकते हैं, वही केवल एग्रीकल्चर में आपका जो मेन रहता है सत्तर क्वेश्चन हो जाएंगे, नहीं तो बाकी सब बिल्कुल सेम है। तो यहाँ पे इन्होंने कुछ निगेटिव मार्किंग का कुछ बताया नहीं है कि भैया पेपर कोड ये है, पेपर कोड टू ये है, उसके थ्रू आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि भाई 200 क्वेश्चंस आएंगे नॉर्मल आपके बारहवीं के लेवल के, तो आपको 600 मार्क्स में से अच्छे स्कोर करने पड़ेंगे।
ताकि आप वहाँ पे एडमिशन ले पाएँ। तो यार अच्छी तैयारी करिए और कोशिश करिए कि आपका नंबर जो है इसके काउंसलिंग के थ्रू हो, ना कि आप पेमेंट सीट से जा रहे हैं, एक्स्ट्रा फ़ीस आपको पे करनी पड़ रही है। अब तो थोड़ा सा आपको आइडिया लग गया होगा कैसा एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है पंतनगर यूनिवर्सिटी का। उसके बाद मैं आपको थोड़ा सा यहाँ के कट ऑफ के बारे में बताता हूँ। इसके लिए भी बहुत सारे स्टूडेंट परेशान रहते हैं कि आई सर कितने मार्क्स ये रहेंगे। तो वहाँ के स्टूडेंट से पता चला कि अगर आप ICAR में रैंक अगर आपकी लगभग वन थाउजेंड के करीब आ रही है, ओपन कैटेगरी में भी हैं, तो आपके चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। ये डिपेंड करेगा कि उस साल कितना टॉपर का हाईएस्ट रहा है परसेंटाइल। अगर पेपर का डिफ़िकल्टी लेवल हाई हो गया और कम मार्क्स में भी अच्छे परसेंटाइल बन सकते हैं, ठीक है, तो इस पर डिपेंड करेगा। उसके अलावा कट, आपकी कैटेगरी कौन सी है, उसके अलावा आपकी कैटेगरी कौन सी है, इस पर भी डिपेंड करता है। ओबीसी वालों के लिए ये कट ऑफ जा सकता है पंद्रह सौ के ऊपर, दो हज़ार के ऊपर, और एस सी एस टी वालों स्टूडेंट के लिए भी आपके फाइव थाउजेंड तक स्टूडेंट रैंकिंग जा सकती है। तो ऐसे कैटे ऐसे कैटेगरी वाइज आपकी डिपेंड करती है। कोशिश करिए कि आप 45 परसेंट या 50 परसेंट मार्क्स तक स्कोर करें अच्छा पंतनगर में एडमिशन लेने के लिए। और सेम है आपका जो आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है पंतनगर यूनिवर्सिटी का, उसमें भी आपको ढाई सौ प्लस मार्क्स लाने ही पड़ेंगे। उसके बाद मैं आपको थोड़ा सा इस कॉलेज में स्कॉलरशिप के बारे में बता देता हूँ। उसके बाद ये कॉलेज कौन कौन से स्कॉलरशिप ऑफर करती है यूजी प्रोग्राम के लिए, स्टूडेंट के लिए, उसके बारे में बता देता हूँ। तो यूजी के लिए कुछ फाइनेंशियल सपोर्ट के लिए ये कॉलेज हेल्प करता है बच्चों के। तो पहला जो है ये आप यूनिवर्सिटी मेरिट स्कॉलरशिप ले सकते हैं, आठ सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से आपको दिए जाएंगे। तो ये प्रत्येक डिग्री प्रोग्राम में जितने भी अलग अलग कोर्सेस हैं उनमें बेस्ट थ्री स्टूडेंट को दिए जाएंगे अलग अलग बैच में, ठीक है। जिनकी सी जी पी काफ़ी अच्छी होगी उन सभी बच्चों के लिए आठ सौ रुपये पर मंथ दिए जाएंगे अलग अलग कोर्सेज़ के लिए। अ, उसके बाद जो दूसरी स्कॉलरशिप ये दे रहे हैं काफ़ी सही है ये। अगर आप, ये कॉलेज बोलता है कि पच्चीस परसेंट स्टूडेंट जो यूजी प्रोग्राम में एडमिशन ले रहे हैं, अगर उनकी फैमिली की इनकम वन लाख के नीचे है तो उनकी ट्यूशन की फ़ीस ये कॉलेज माफ़ कर देता है, ठीक है। उसके बाद जो तीसरी स्कॉलरशिप है स्पोर्ट्स स्कॉलरशिप, आठ सौ रुपये पर मंथ मिलेंगे उन सभी स्टूडेंट के लिए जो भी बेस्ट सिक्स ऑलराउंडर होंगे। तीन स्पोर्ट्स में आप अगर बेस्ट हैं तो आपको इस कॉलेज के द्वारा आठ सौ रुपये पर मंथ दिए जाएंगे। तो स्पोर्ट्स वगैरह भी काफ़ी मायने रखेगा, अगर आप अच्छे हैं तो अच्छी खासी स्कॉलरशिप यहाँ से नाश्ता पानी कर निकाल ही सकते हैं। अब उसके बाद मेन चीज़ रहती है भैया यहाँ पे हॉस्टल और मेस के बारे में क्या सीन है। तो भाई यहाँ पे कुछ इमेजेस मैंने डाल के रखे हैं हॉस्टल के, आप देख सकते हैं। हॉस्टल लाइफ बहुत ही अच्छी है और काफ़ी अच्छे अच्छे बिल्डिंग बनाए गए हैं और काफ़ी बढ़िया बिल्डिंग आपको देखने को मिल जाएगी हॉस्टल्स की। 21 हॉस्टल्स हैं इंक्लूडेड बॉयज़ एंड गर्ल्स। ये मैं बात कर रहा हूँ जो भी अदर ब्रांच के भी स्टूडेंट हैं उनका सब कुछ मिला के, यू जी पी जी सब कुछ मिला के, बॉयज़ एंड गर्ल्स सब कुछ मिला के। तो जो B S C A जी के स्टूडेंट हैं, फिशरीज़ के हैं, फॉरेस्ट्री के हैं, एग्री इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं, एक साथ रहते हैं सेम हॉस्टल में। और शुरुआत में आपको थ्री शेयरिंग रहेगी सेकेंड सेमेस्टर तक, जिसमें आपके B S C A G, home science, fisheries के स्टूडेंट बैठेंगे, ठीक है।
थर्ड सेमेस्टर के बाद आपको अलग अलग सेपरेट हॉस्टल दिया जाएगा, बट वहाँ पे आपको कॉमन टॉयलेट बाथरूम देखने को मिल जाएगा। हर एक स्टूडेंट के लिए आपका कपबोर्ड रहेगा, बेड शीट रहेंगी और भी जो रूम में फैसिलिटीज़ वगैरह रहती हैं वो सबको आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी। हॉस्टल नेम्स आपको देखो वहाँ के मिल जाएंगे, जैसे पटेल भवन आप यहाँ पे देख सकते हैं, C V one, Nehru hostel, Gandhi hostel, इस नाम से अलग अलग हॉस्टल आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। जो अगर आप फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेंगे तो आपको नेहरू हॉस्टल में आपको वहाँ पे रखा जाएगा। और प्रत्येक हॉस्टल में भी आपको मेस देखने को मिल जाएगा। अलग अलग जो मेस हैं, अलग अलग जो हॉस्टल है वहाँ पे आपका मेस भी सिचुएटेड रहता है। हॉस्टल रूम्स बहुत ही अच्छे हैं। उसके साथ साथ यहाँ पे twenty four by seven electricity रहती है, प्रॉपर वेंटिलेशन है रूम में, पेपर वगैरह आपको न्यूज़पेपर वगैरह हॉस्टल में आ जाता है डेली। मेस का जो फूड है काफ़ी अच्छा है, बहुत ही हाइजेनिक है। उत्तराखंड का जो ट्रेडिशन है वहीं के आपको खाने देखने को मिलेंगे। और मेस में बहुत सारी अच्छी खासी वैरायटी है, तो आपको खाने का टेंशन नहीं लेनी है। उसके बाद थोड़ा सा स्पोर्ट्स एंड ग्राउंड फैसिलिटी की बात कर लेते हैं। तो कॉलेज का भैया एक अपना खुद का एक स्टेडियम है काफ़ी बड़ा, जिसमें आपको सारे स्पोर्ट्स देखने को मिल जाएंगे, इंडोर आउटडोर सारे स्पोर्ट्स आप वहाँ पे खेल सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप टॉप थ्री गेम में ऑलराउंडर रहते हैं, बेस्ट स्पोर्ट्स पर्सन रहते हैं, तो आपको आठ सौ रुपये कॉलेज खुद देता है। ठीक है, हर हर साल इसमें एथलीट मीट भी ऑर्गेनाइज होती है, जिसमें अलग अलग ब्रांच के स्टूडेंट आपस में कॉम्पीट करते हैं। उसके बाद अदर फैसिलिटीज़ में आपको बताएं तो यहाँ पे एनसीसी आपको कैफेटेरिया मिल जाए, कैंटीन बहुत सारे मिल जाएंगे, एटीएम मशीन है, कॉलेज का जिम है, पार्क है, पेट्रोल पंप भी आसपास में भी है, लाइब्रेरी है, लेक्चर कॉम्प्लेक्स है, ऑडिटोरियम भी कॉलेज का काफ़ी बड़ा है, जहाँ पे सारे प्रोग्राम वगैरह अरेंज होते हैं। एलुमनी नेटवर्क थोड़ा सा बता दें तो काफ़ी रीच एलुमनी नेटवर्क है, काफ़ी बड़े बड़े लोग यहाँ से पास आउट हुए हैं, बहुत सारे लोग आईएएस ऑफिसर बन चुके हैं, अलग अलग नाबार्ड में भी हैं, गेट के थ्रू आईआईटीज़ में भी गए हैं। तो काफ़ी बढ़िया, काफ़ी बड़ा यहाँ पे एलुमनी नेटवर्क आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद यार जो मेन चीज़ बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि क्या यहाँ पे प्लेसमेंट वगैरह होता है, तो देखो यार यूजी के बाद सभी कॉलेज का सेम हालत है। मैंने आपको ऐसा बताया, हर एक वीडियो में बताता हूँ, यूजी के बाद उतने अच्छे खासे प्लेसमेंट एग्रीकल्चर में तो कहीं नहीं होते हैं कि हंड्रेड परसेंट कॉलेज ऑफर कर रहा है प्लेसमेंट, ऐसा तो कहीं नहीं होता। इस कॉलेज में भी जो अदर ब्रांच हैं, जैसे कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग हो गया, सिविल हो गया, सीएस वाले ब्रांच, आईटी वाले, उनके काफ़ी अच्छे प्लेसमेंट हैं, अच्छे पैकेजेस भी जाते हैं। और ये कॉलेज आपका एमबीए भी ऑफ़र करता है और एबीएम प्रोग्राम भी ऑफ़र करता है। तो कैट के थ्रू भी यहाँ पे आप जा सकते हैं। जो गेट एजी वाले स्टूडेंट आईआईटी वगैरह में जाते हैं, आप यहाँ पे गेट के थ्रू अलग अलग किसी भी डिपार्टमेंट में भी एडमिशन ले सकते हैं एमटेक में, तो उनके अच्छे खासे प्लेसमेंट रहते हैं। तो प्लेसमेंट यूजुअली आपका सिक्स सेमेस्टर में स्टार्ट हो जाता है, कंपनी वगैरह थोड़े बहुत आना शुरू हो जाती हैं। कॉलेज वाले कोशिश करते हैं कि जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड हैं उनको ये एक प्लेसमेंट दिलवा दें। तो लगभग पाँच से छः लाख का पर एनम ऑफ़र हो जाता है। और कुछ कंपनी हैं जो कि यहाँ पे आती है, महिंद्रा महिंद्रा जाती है B.tech इन एग्रीकल्चर वालों के लिए, फर्टिलाइज़र कुछ कंपनी है, डेयरी की हैं, फूड की कुछ कंपनी है, कुछ एनजीओ कॉलेज में विजिट करती हैं और स्टूडेंट को लेके जाती हैं।
तो शुरुआत में आपको उतना अच्छा पैकेज नहीं मिलता है, इसीलिए स्टूडेंट जो है कॉलेज के यूजी के बाद प्लेसमेंट नहीं लेते हैं। वो ट्राई करते हैं कि भाई किसी कैट एग्ज़ाम के थ्रू हम एबीएम कॉलेज में, टॉप के एबीएम जो कॉलेज हैं वहाँ पे चले जाएँ, वहाँ से अच्छा खासा पैकेज उठाएँ, ठीक है। तो ये सीन रहता है यहाँ के प्लेसमेंट का। और यहाँ पे यार फेस्ट वगैरह होता रहता है, उसके बारे में मैंने आपको बताया नहीं। कॉलेज में फेस्ट काफ़ी सही होता है। उत्तराखंड का जो ट्रेडिशन होता है वहाँ पे अदम्य अदम्य करके एक फेस्ट होता है, जिसमें आपके डांस कंपटीशन, अलग अलग quiz competition, fresher party, annual meet वगैरह जैसे प्रोग्राम वगैरह होते रहते हैं, तो आपको उसके भी काफ़ी अच्छे एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएंगे। तो भाई साहब ये मैंने आपको थोड़ा सा बता दिया पंतनगर यूनिवर्सिटी के बारे में। जो भी इन्फॉर्मेशन मुझे मिली थी मैंने आपको बता दी है। कोई गलती वगैरह हो गई हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। कुछ चीज़ें नई ऐड हुई हैं तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो उम्मीद करेंगे कॉलेज का रिव्यू आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अगर आपको कोई भी क्वेरी हो तो हमें आप डीएम कर सकते हैं एट the rate technovimal पे, ठीक है। ये INSTAGRAM का हैंडल है, आप यहाँ पे जाके डायरेक्टली क्वेश्चंस वगैरह जो है आप वहाँ पे पूछ सकते हैं। So thanks for watching this video. मिलेंगे आपको नेक्स्ट कॉलेज के रिव्यू में, तब तक के लिए धन्यवाद।